Hello and welcome friends, आप देख रहे हैं NewzWorldIndia का खास शो Bollywood Gupshup और आपके साथ आपकी होस्ट और दोस्त मैं हूं पारुल त्यागी। आपके एंटरटेनमेंट में लगने वाला है जोरदार तड़का, तो हो जाइए तैयार देखने के लिए कंगना ने क्यों बांधे अपनी ही तारीफों के पुल, पठान में किस रोल में नजर आने वाले हैं सलमान, अपनी और शहनाज की शादी पर क्या बोले Sidharth Shukla, NIA SHARMA के कमेंट पर Sargun और Ravi dubey ने कैसे किया रिएक्ट और दीपिका को कहां भीड़ ने घेरा। तो चलिए करते हैं शुरुआत। खुद की तारीफों के पुल कैसे बांधने हैं ये कंगना रनौत से अच्छा कोई नहीं जानता। कंगना कोई मौका नहीं छोड़ती हैं अपनी तारीफ करने का। और एक बार फिर तनु वेड्स मनु के 10 साल पूरे होने पर कंगना ने खुद की तारीफ कर ही दी। जी हां, कंगना की फिल्म तनु वेड्स मनु को 10 साल पूरे हो गए हैं। ऐसे में कंगना ने फिल्म को याद करते हुए एक ट्वीट किया जिसमें कंगना ने लिखा, इस फिल्म ने उनके करियर की दिशा बदल दी। और कंगना सिर्फ यही नहीं रुकी, उन्होंने अपनी तुलना श्रीदेवी तक से कर दी। दरअसल कंगना ने दावा किया है कि श्रीदेवी के बाद वो अकेली ऐसी एक्ट्रेस हैं जो सही मायने में कॉमेडी करती हैं। 2 साल के इंतजार के बाद शाहरुख खान एक बार फिर बड़े पर्दे पर नजर आने वाले हैं। ऐसे में उनके साथ बॉलीवुड के दबंग सलमान खान भी नजर आएंगे और लंबे समय के बाद फैंस शाहरुख और सलमान खान को बड़े पर्दे पर देख पाएंगे। खबरों की माने तो शाहरुख स्टारर फिल्म पठान की शूटिंग सलमान खान भी शुरू करने वाले हैं। शाहरुख खान और सलमान खान के साथ इस फिल्म में दीपिका पादुकोण, ऋतिक रोशन और जॉन अब्राहम भी नजर आएंगे। इस फिल्म में सलमान खान कैमियो करने वाले हैं। जानकारी के मुताबिक पठान में सलमान खान अपनी एक था टाइगर फ्रेंचाइजी के किरदार अविनाश सिंह राठौर उर्फ टाइगर को निभाते हुए नजर आएंगे। बिग बॉस 13 की सबसे पसंदीदा जोड़ी Shehnaaz Gill और Sidharth Shukla हमेशा खबरों में बने रहते हैं। कभी दोनों अपने नए काम को लेकर चर्चा में रहते हैं तो कभी साथ में स्पॉट किए जाने के बाद रिलेशन में होने के रूमर्स को लेकर छाए रहते हैं। अब कई जगह छपी खबरों में कहा गया कि शहनाज सिद्धार्थ ने चोरी छिपे पिछले साल के अंत में शादी कर ली है। ऐसे में एक फैन ने सवाल भी कर दिया, फिर क्या था, अब Sidharth Shukla ने खुद ही जवाब दिया। सिद्धार्थ ने एक ट्वीट करते हुए कहा, भाई कुआरा टैग अच्छा है, मैं तो कुआरा हूं, फिर भी कुछ मीडिया हाउस वालों ने शादीशुदा करार दिया है, शायद ये मेरे बारे में मुझसे भी ज्यादा जानते हैं। सिद्धार्थ के इस ट्वीट पर खूब रिएक्शन भी आने लगे हैं। उनके कई फैंस उनका समर्थन कर रहे हैं तो वहीं कई लोग उनसे शादी करने की रिक्वेस्ट करने लगे हैं। NIA SHARMA इंडस्ट्री की सबसे बोल्ड एक्ट्रेस में से एक बन चुकी हैं। उनके लुक्स और रोल्स के साथ साथ उनकी बातों के चर्चे भी खूब होते रहते हैं। ऐसे में अब उन्होंने अपने को स्टार Ravi dubey को एक कॉम्प्लीमेंट दिया, जिसके बाद रवि और उनकी पत्नी को जोरदार झटका लगा। दरअसल हाल ही में हुए दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड में NIA SHARMA ने शिरकत की थी और इसी सेरेमनी में उन्होंने Ravi dubey को Best Kisser बता दिया था उसके बाद रवि ने बताया कि निया के इस बात को सुनकर उनका और उनकी पत्नी का क्या रिएक्शन था। रवि ने बताया कि वो और Sargun निया के इस बात को सुनकर काफी हंसे और उन्होंने इसको एक कॉम्प्लीमेंट की तरह लिया। कई बार सेलिब्रिटीज ऐसी परिस्थितियों में फंस जाते हैं जिनके बारे में उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। किसी खास जगह या किसी मौके पर उनके पसंदीदा सितारों की झलक पाने के लिए फैंस अक्सर उन्हें देखने, उनसे हाथ मिलाने और उनके ऑटोग्राफ लेने के लिए बेसब्र हो जाते हैं। दीपिका पादुकोण के साथ भी हाल ही में कुछ ऐसा ही हुआ। उन्हें फैंस ने मुंबई में घेर लिया और इतना ही नहीं, मौजूदा लोगों की भीड़ में से किसी ने दीपिका पादुकोण का बैग छीनकर उन्हें रोकने की कोशिश भी की, लेकिन दीपिका ने भी अपने आप को काफी शांत रखा और कोई रिएक्शन नहीं दिया और हल्की सी मुस्कान के साथ कार में बैठकर वो वहां से चली गई। Bollywood Gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News WorldIndia.